E point builds a desire for learning.
Hello friends, मैं हूं अविनाश देवांगन और e-point चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम CSIR NET को ऑनलाइन कोर्सेज को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें हम Real Analysis के चैप्टर series के कुछ टॉपिक्स को हम देखेंगे। ये हमारे इस चैप्टर का 27 नंबर का पार्ट है। तो आज का हमारा सेशन है क्वेश्चन आंसर सेशन, जिसमें हम question number 31 booklet code C part B में ये क्वेश्चन पूछा गया है और जून 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि हाल ही में अभी पिछले बार जो एग्जाम हुआ था उसमें। तो अगर आप हमारे इस क्वेश्चन के नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे पुराने वीडियोस जिसमें कि हमने बहुत से टॉपिक्स पे डिस्कस किया था और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उसमें भी हमने बताया हुआ है, वो डिस्क्रिप्शन से लिंक लेकर आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। Which of the following is true. इसमें चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, क्योंकि part-B का क्वेश्चन है इसलिए ओनली वन आंसर जो है करेक्ट होंगे। तो फर्स्ट इसमें देखते हैं, एक series दिया हुआ है minus one to the power n upon n, ये अल्टरनेट series दिया हुआ है, डज not converges. Second बोला है यहाँ पर वन अपॉन एन इस फॉर्म में series दिया वो कन्वर्जेस बोला गया है। आप इसमें देखो टू सम्स लिख, uh, लगाए हुए हैं इस series में, one upon m plus n square में टू सम्स लगाए हुए हैं, एक n is m is equal to one to infinite के और second n is equal to one to infinite. ये कन्वर्जेंस होंगे या फिर ये series जो है वो डाइवर्जेंस होंगे, ये हमको बताने हैं। सॉल्यूशन इसके स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट point के लिए देखते हैं हम, फर्स्ट ऑप्शन के लिए हमने a n is equal to one upon n यहाँ से ले लिया और ए एन प्लस वन क्या हो जाएंगे, one upon n plus one हो जाएंगे। अब देखिए एन प्लस वन जो है वो एन से ग्रेटर वैल्यू होगी, या हम बोल सकते हैं n is less than n plus one. अब इसका जब हम रेसिप्रोकल लेंगे one upon n plus one is less than हो जाएगा वन अपॉन एन। अब हमने इसको इस फॉर्म में क्यों लिया, अब देखते हैं फॉर अल्टरनेटिव series हमको तो यहाँ से ही दिख रही है कि अगर ए वन और ऑड पावर यहाँ लेते जाएँ तो ये alternative plus minus plus minus ऐसा series आते ही जाएगा हमारे पास। तो यहाँ से देखते हैं फॉर Alternative series टू केस यहाँ पर होते हैं। अगर हमारे पास ये मिल जाता है a n plus one is less than और equal to a n mod में, तो और limit n tends to infinite a n is equal to zero, ये दोनों कंडीशन अगर हमको मिलता है तो series जो है वो कन्वर्जेंट हो जाती है। ये अल्टरनेट series के लिए कंडीशन है। तो इसमें भी वही चीज़ हम चेक करेंगे, mod a n plus one is less than mod a n, ये हमको यहाँ से पता चल गया क्योंकि series जो है वन अपॉन के फॉर्म में है, इसलिए one upon n plus one ये हमको वैल्यू मिल गई, ये जो है इससे छोटी वैल्यू आ गई ए एन से, ये छोटी वैल्यू, और हमको मिल गया limit n tends to infinite one upon n, इसमें अगर हम लिमिट इन्फानाइट पुटअप करते हैं तो हमको मिलते हैं जीरो। तो ये दोनों कंडीशन जो है यहाँ पर सेटिस्फाई कर रहे हैं, यानी कि जो ये series जो है वो कन्वर्जेंट series हो जाएंगे। और हमको ऑप्शन में जो है वो डाइवर्जेंट बोला गया है, इसलिए ये जो है ऑप्शन वन वो रॉन्ग हो जाएगा। अब सेकंड ऑप्शन की तरफ जाते हैं, वन अपॉन एन एक series है, तो यहाँ से हम P test लगाएंगे और सबसे पहले देखेंगे एन टू द पावर कितनी है, यहाँ पर वन है, तो पी की वैल्यू हमको वन मिल जाती है यहाँ पर। और ये कंडीशन हम जानते हैं, यदि पी की वैल्यू वन से लेस या फिर इक्वल है तो series डाइवर्जेंट होता है। तो हमारे पास वही चीज़ आया हुआ है, पी की वैल्यू वन आ गई, इसलिए by T P test द series is divergent, तो हमको लेकिन ऑप्शन टू में जो है कन्वर्जेंस दिया था, इसलिए ऑप्शन टू जो है वो रॉन्ग हो जाएंगे। ऑप्शन थ्री की तरफ बढ़ते हैं और साथ ही साथ फोर की तरफ। देखो थ्री और फोर में सेम यही टर्म दिया था, एक को कन्वर्जेंस बोला एक को डाइवर्जेंस, तो हम लास्ट में इसके रिजल्ट निकालेंगे कि ये कन्वर्जेंस हो रहा है कि डाइवर्जेंस, उससे हमको ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो फर्स्ट यहाँ पर सबमिशन हमको दिख रहे हैं, सम जो दिख रहे हैं, उसको पहले हम यहाँ पर ओपन करेंगे। तो यहाँ से देखते हैं, सबसे पहले इसको ओपन करना है, इसलिए एन की वैल्यू हम यहाँ पुटअप करते जाएंगे। तो हमको मिलता है one upon m plus one. हमने सबसे पहले वन पुटअप किया तो one upon m plus one whole square आ गया। हमने यहाँ पर एन की जगह टू पुटअप किया तो one upon m plus two whole square आ गया। सेम एज ऐसे थ्री फोर आगे पुटअप करते जाएंगे। अब ये जो सम है इसको सारे में हम सेपरेट कर देते हैं। देखिए इन सम को सारे, सारे में सेपरेट किया तो हमको ये मिल गया। अब यहाँ से देखते हैं सब में सम को फिर से ओपन करते हैं m is equal to one to infinite के लिए। तो एम की वैल्यू यहाँ पर one two three four put up करते जाएंगे। तो वन जब पुटअप करते हैं तो वन प्लस वन टू हो जाएंगे, यानी कि one upon two square. Two put up करने पर one upon three square plus one upon four square so one. Second में पुटअप करेंगे अगर वन यहाँ पर तो थ्री वैल्यू आएगी, यानी कि वन अपॉन थ्री स्क्वायर से स्टार्ट होगा ये और आगे चलते जाएगा। इसमें भी अगर हम वन पुटअप करते हैं तो वन प्लस थ्री यहाँ पर फोर हो जाएंगे, तो ये वन अपॉन फोर स्क्वायर से स्टार्ट होंगे और आगे कंटिन्यूसली चलते जाएंगे। तो हमको यहाँ पर देखो अलग अलग series मिल गए यहाँ पर सबका समीशन। अब यहाँ ध्यान देंगे तो वन अपॉन टू स्क्वायर जो है वो सिंगल टाइम ही आ रहे हैं, बाकी सीरीजेस में वन अपॉन टू स्क्वायर नहीं है, इसलिए हमको सिंगल टाइम हमने लिखा। अब वन अपॉन थ्री स्क्वायर देखो फर्स्ट वाले में है, सम में है, और सेकंड वाले सम में भी है, लेकिन थर्ड सम में नहीं है, तो इन दोनों में है, इसलिए हमने इसको टू टाइम्स लिखा, ऐसा प्लस कर दिया। सेम एज देखेंगे फोर के लिए थ्री तीनों series में होंगे, फर्स्ट सेकंड और थर्ड के लिए, लेकिन फोर्थ में नहीं होंगे, इसलिए थ्री टाइम्स इसको लिखे हमने। सेम एज फाइव के लिए फोर टाइम हो गए, सिक्स के लिए फाइव टाइम्स होंगे, ऐसा बढ़ते जाएंगे आगे। तो हमको क्या मिलता है one upon two square plus one plus one यहाँ से हो जाएंगे टू, तो two upon three square plus same ये थ्री टाइम्स है इसलिए थ्री अपॉन फोर स्क्वायर, ये फोर टाइम्स है इसलिए four upon five square plus so on आगे बढ़ते जाएंगे। तो हमारे पास series क्या मिलता है, देखिए summation as n is equal to one to infinite, यहाँ से एन की वैल्यू अगर मैं वन लूँ तो नीचे जो है वन में वन प्लस हो रहे हैं, यानी कि हमको क्या मिला n upon n plus one whole square, ये हम हमको एक series मिल गया। अब इस series को थोड़ा सा सॉल्व करके देखते हैं कि हमारे पास ये जो है टर्म उसको हमने ए एन ले लिया, इसकी value n upon n plus one whole square. अब एक हम series बनाते हैं इसके अल्टरनेट, हम बी एक series बनाते हैं कि उसको हमने वन अपॉन एन के फॉर्म में ले लिया। इसको कैसे लेना है, अगर ऊपर में एन की पावर वन है और नीचे इसको सॉल्व करेंगे तो एन की पावर टू, यानी कि one one time n cancel हो गया, वन अपॉन एन आएंगे। इससे हमने इस series को लिया है। तो from the solution of second हमने देख चुके हैं, सेकंड ऑप्शन में इसका सॉल्यूशन हमने निकाला था, ये जो है डाइवर्जेंट था, चाहे तो आप आगे भी सॉल्व करके इसको देख सकते हैं। तो ये डाइवर्जेंट आ गया, तो बाय comparison test हम जानते हैं कि अगर बी एन series जो अल्टरनेट हमने series लिया है वो अगर डाइवर्जेंट है तो ओरिजिनल series भी डाइवर्जेंट हो जाता है। तो हमारा ऑप्शन फोर में क्या दिया था, इस series को डाइवर्जेंट बोला था और ऑप्शन थ्री में जो है कन्वर्जेंस बोला था, लेकिन हमारे पास डाइवर्जेंस आया इसलिए ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा।
तो इसमें इतना ही था, ये हमको ऑप्शन 4 करेक्ट मिला। तो आज के वीडियो में इतना ही, हम आपके लिए और भी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस लाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।